हेलो फ्रेंट्स वेलकम टो मैं इस्टड़ी फीड़ा फीजिकल एजी केसन चैनल दोस्तो डेली की तरह बेस्ट कोस्टन लोका सेरीज लेकर के आ गई हूं आज के सेसन में पच्छास सेम से क्यों मोश्ट इंपॉर्णिट है जैसा है कि दोस्तो आठ से दस वीडियो आपके अ से दस वीडियो में इसलिए आप डिश्टरब न होईगा इस प्रकार के कोस्टन साएगा तो आप असानी से हल कर लेंगे दस पंदरे वीडियो आप प्रैक्टिस कर लेंगे तो जैसा कि सभी एक्जाम आपके अब जल्द से जल्द होने वाली हैं चाहे हैं अम्ती मधपदे जल्द ही उसका एक्जाम होगा आपको टाइम नहीं दिया जाएगा तो आप बैठिये मत अपना प्रैक्टिस करते रहें एंड यह मारे अश का तो चली रहा है उसका भी प्रिप्रेशन करते रहें यूपी टीजीटी पीजीटी का भी जल्द ही एक्जाम होगा जैसा कि कि अथारे के बाद अभी आया ही नहीं है तो आप अपने से सोचिए कि अवस्या आएगा और अवस्या आएगा तो उसका लाव उठाएगे फिर दुबारा आने में तिन चार साल पान साल लगता है तो इसलिए एक बार अपार्चुनिटी जो आप गवा देंगे तो दुब पंदरा वीडियो जो आपके रहेंगे इस प्रकार के कोस्टन्स यानि कि चार आपसर में से तीन आपसर सिलिए रहेंगे एक विसम रहेगा उसके बाद में चेप्टर वाइज एक-एक टॉपिक से रिलेटेड यां सीक्यू कोस्टन्स का प्रैक्टिस कराऊंगी जिससे प्रफेक्ट होगा यहां पर फालतों की चीज़ फालतों की कांटेक्ट नहीं दिया जाता और जो भी है फिरी सेशन डेटेल में आपको बताया गया है प्रिविए सीर कोस्टन्स वन लाइन कोस्टन्स एंड बहुत सारे 100-100 वीडियो हैं जो मोश्ट इंपोर्न कोस्टन्स क प्रैक्टिस आपको कराया गया है इस सभी चीजे मेरे चैनल पर फ्री में अविलेबल हैं ऐसा आपको कोई भी फ्री में नहीं दे रहा है इतना सारे मटेरियल तो आप मेरे चैनल पर जाएए प्लेश को चेक किजिए जो आपके लिए उपयोगी है उन सभी वीडियो इसको कुछ देखिए अपना प्रिप्रेशन करिए तो चलते हैं आज के कोशन के तरफ कोशन है दोस्तों फॉम तब फॉल्विंग वीच वन इज और यानि निर्खित कोशन में से कौन भी सम है तो चारा आपसों आपका सिमिलर है एक आपका भी सम है तो यहां पे दिया है फ्लैं यानि कि जो हमारे उंग्लिया होती हो चौदय होती है एक एक हाथ में एन मेटा टार्सल पांच होती है जो पैर के टखने को हम टार्सल कहते हैं तार्सल उसके बाद जो होता है तल्वी वाला वह होता है मेटा टार्सल जिसे पांच होती है उसी तरह कलाई में मेटा कारपल यह पर इसके प्ला एक होती है एक तरफ दूनुन मिलाए दूह होती है जो हम्हाइय टखनी का ज्वेंन होता है उसमें 7 हड्या होती है 8 हैं ≥ भू naw audi कौन है टार्सस है नेक्ट कोश्चन है सभी कोश्चन आपको इसी तरह मिलेंगे और आपसर को आपको शातना होगा तो वही कोश्चन है तो आपको देखना है कि बॉक्सर मसल्स कौन है यहां पर साट्रोयस दिया हुआ है जैसा कि आप सबको पता है बॉक्सर मसल्स जो है सेरेटर्स एंटेरियर हैं कौन है सेरेटर्स एंटेरियर को बॉक्सर मसल्स कहते हैं इसलिए यहां पर यही आपका राम दिख गया है यही आ ise प्सक्रांड ट्रांटर धन्मचन आप पयारेया करते हैं राइडर इसमेड होता है उच्छ कि depends साल कॡ़ने 2-1% प्सक्रांड एक तैसें 2-1ी प्सक्रांड प्सक्रांड वीमुक्रांड है आपका बिसम है देखना है तो दोस्तों यहां पर कौन सा आपका बिसम है तो यहां पर लेंडन जो है कामरवेल्ज गेम का मुख्षालय है सही है लुसानी जो है ऐलम्पिक का मुख्षालय है यानि आई ऊसी International Olympic Committee का मुख्याले लुसानी स्रुजलनेन है and ACI गेम का जो मुख्याले है वो कुबेट सीटी है ये भी राइड है बर्ट आफ का आसन नमर को MS Tardom सैग यानि की South Asian गेम का मुख्याले नहीं है क्योंकि South Asian गेम का मुख्याले इस्लाममात फाकिस्तान में है next है from the following which one is odd चार में से एक बिसम संख्या कोन है तो दोस्तो यहाँ पे देखते हैं कि लाडोसिस स्वेबैक, हालोबैक यहाँ पे हालोबैक है जो मिट गया है तो लाडोसिस जो हमारे कमर वाले भाग में गढ़्धा हो जाता है खरो बन जाता है तो उसते हम कहते हैं लाडोसिस लाडोसिस को हम स्वेबैक, हालोबैक आदी नामों से भी पुकाते हैं यह तीनों सिमिलन है बट हंच बैक आपका अलग है क्योंकि हंच बैक को हम हम काईपोसीस जो हमारे पीछे पीछ निकल जाता है बाहर की तरफ कुबड़ा हो जाता है उसी को हम हंच बैग कहते हैं तो यह आपका अलग है को ठीक है सभी में आपको besanish Ёस चातना है यहां पर फीटा आपरी यानी ती इंदाजी से समंधित है इस संस्ता है को सभी पर यह कि एकर पार्ग है है धुड़ जिमनास्टिक से रिलेटेड है एंड यह 5VA आपका बावलिंग से समधित नहीं है यह 5VA आपका है फीबा बास्केट बॉल से रिलेटेड इसलिए आप अग्वासन विसम है नेक्ष्ट है यहां भी आपको देखना है कि चारमें से विसम कौन है तो यहां पर ग्रीन चीली एंड अमरनाथ लिखा है कुछ फल का नाम होगा बट लेमन ए तीनों के तीनों आपकी विटामिन सी से रिलेटेड हैं आपका कैरोट यानि जो गाजर होता है वह विटामिन ए इसमें मिलता है तो गौ आपका ओड है यानि कि विसम है उसके अलाव सभी सिमिलर है विटामिन सी से रिलेटेड है लेटेड है विटामिन सी से रिस्पेक्ट टू ओलम्पिक्स यानि ओलम्पिक से संबंध में चारो आपसर में से कौन एक विसम है तो यहां पे आपको देखना है तो जैसे कि यूरोब, एशिया, ओसिनिया ओसिनिया को कहते हैं तो यूरोब महादीब, एशिया महादीब, ऊसिनिया महादीब एंड यहां पे हैं नार्थ अमेरिका यानि कि उत्तरी अमेरिका तो यहां पे उत्री अमेरिका को महादिप नहीं माना गया है यहां पे उलम्पिक के संदर्ब में उत्री अमेरिका दच्छी अमेरिका तो अलग-अलग महादिप है ही बट उलम्पिक के संदर्ब में नहीं माना गया है क्योंकि आप देखते हैं इसलिए यहां पे और नमबर हो जाएगा आप काखो क्योंकि उलमपिक के जो प्रतीक चिंद है तिरंगा जंडा उस समय बीच में जो छला लगा होता है निला पिला काला हरा लाल का तो उसमें से निला यरूप महादिब का पिला एसिया महादिब का काला अफरीका महादिब का हरा आस्ट्रिया महादीब का लाल अमेरिका महादीब का प्रतीख है उत्री अमेरिका दश्य अमेरिका नहीं कहा गया है डारेक्ट वो अमेरिका महादीब कहा गया है इसे नार्फ अमेरिका आपका राइट नहीं होगा नेश्ट है यहां पर भी आपको चार आपसर मेंसे एक उसम को चुनना है तो यहां देखना आपको मुराजी देशाई national institute of yoga न्यू डेली तो मुराजी देशाई national institute of yoga आपका द्नु द्दॉली में है and s honest आपका पटियाला में है निन याणि कि national institute of nutrition हैराबाद में है तो यहां पर अपका इणिएन उलम्पीक एसोसियेशन का मुख्याले नीश डेलही में है मट यहां पर दोस्तों साई यहां पर सोरी गलत हो गई शारी यानिस वर्ध यहां इस वर्ण शुरी आफ में इंडिया का मुख्यारा नए दिल्ली में है यहां पटियरा दिया हुआ है इसलिए आपका विसम हो गया आपसान नमबर खो नेशा फांद फालुविंग विच वन इज आल कोन इसमें चालों में से विसम है तो दोस्तो पैरोटीट सब मैंडीबूलर सबलिंगूल यह हमारे तीन जोड़ी लार गरंथिया हमारे मुख में पाई जाती है तो जिसमें से सबसे बड़ी पैरोटीट गरंथि होती है उसके बास सब मैंडीबूलर उसके बास सबसे चोटी सम लिंगूल होती है ये तीनों लार गरंथियों से समधित है बट आपका कोई आफसल नमबर को जो है सव कालर ये कोई गरंथी नहीं है नेट्ट है इसमें से कौन एक बिसम है तो दोस्तों यहाँ बिसम कौन है आपको ये छाटना है तो यहाँ पर देखेंगे बाटरफलाई बैक स्ट्रोक ब्रेश स्ट्रोक ये आपके तैराकी के तकनीक है बट पाइक आपका तैराकी के तकनीक नहीं है पाइक आपका तैराकी के तकनीक नहीं है इसका संबंद पाइक का संबंद डाइविंग से है नेक्ष्ट है आपको छाटना है चारासर में से बिसम कौन है और कौन है तो दोस्तों यहाँ पे आपको देखना है कि तो दोस्तों जब हमारा हम स्वांस लेते हैं तो हमारे जो स्वांस होती है वह सबसे पहले स्वांस में लिए ट्रैकिया में जाती है फेपरे में जो चर्क द दाय फेपरे में तीन भागव में बट जाती है पिर उसकी कई साखाय निकलती हैं जिसे हम व्राचेज कहते हैं उसके ही पतली पतली बहुत सारी साखाई होती है जिसे और व्रचे के चैनल होना भुखे का का थानायब भुखे, इंदर कर दिए झालीग को तो दोस्तों यहां पे तीनों के तीनों कार्बोहाइड है यह तो अलग है क्सका पाजन करते हैं इसलिए इस तीनों से अलग है लेश्ट है या इसमें से आपको देखना है कि कौन अलग है तो यहां पे आपको ध्यान देना है कि सारी सिच्छा महा विद्याले लखनो की सापना 1932 में हुआ नेश्ट है इसमें कोई एक बिशम है तो आपको देखना है कोण एक विशम है यहां पे देखना है कि टर्मरिक यानि की हल्दी ग्रीन टी, टॉमेटो थिक टर्मरिक यानि हल्दी, ग्रीन टी टी टॉमेटो इन सभी में एंटी आउक्सिदेन्ट पाया जाता है बट व्रिंजाल यानि बैगन में कोई एंटी आक्सिदेंस नहीं पाए जाता है इसलिए बाकी से अलग है इसमें से कौन आपका अलग है तो दोस्तों पंदरा पांच हजा मीटर पंदर सु मीटर दस हजा मीटर में करव स्टार्ट होता है जबकि 800 मीटर में इस ट्रेगर दिया जाता है और बाकी में इस ट्रेगर नहीं दिया जाता नेशाज़ दोस्तों फॉर्म फालुविंग वीच वन इस आट इसमें से चारू में से अलग कौन है तो यहां पे आपको देखना है कि इसमें अलग कौन है तो जब यन बराबर 21 में बाई कितना दिया जाएगा अगर 21 टी में है तो कितना बाई दिया जाएगा या अट से रेटेट कोशन है तो 2, 2, 4, 2, 8, 2, 6, 2, 32 यानि 2 के पावर 5 में यानि 22 में आप 21 गटाएगे तो हो जाएगा 11 है इसका मतलब राइट है को एंड आपका उनीस से में सुपर सीडिंग जो है टू दिया जाएगा तू हमें सीडिंग हमेशा पाउर आफ टू में ही दिया जाता है इसलिए आपका ख़भी राइट है अगर 27 टी में है तो नमबर आफ राउंड की संख्या कितनी होगी तो पांच राउंड होगा जीतना टू के पाउर होगा उतना ही आपका राउंड होता है यहाँ पे अलग है यानि गलत है आपका आपसा नमबर गौ क्योंकि सुपर सीडिक हमेशा पाउर आफ टू वाले तू को ही दिया जाता है अब बाकी सब सही है नेश्ट है इसमें चारों में से कौन सबसे बिसम है तो दोस्तों यहाँ पे देखना है आपको कि टॉक ट्विस्ट पाइक यह तीनों के तीनों डाइविंग के तकनिक है याद रखेगा एंड यहाँ पे फासबरी फ्लाप आपका उची कूट यानि की हाई जंप का तकनिक है इसलिए यह सबसे अलग है नेश्ट फ्लाव फालुविंग वीच वन इज और कौन चारू में से अलग है तो दोस्तों यहाँ पे जो आपका दिया हुआ है खोखो खेल का जो समय है सभी खेलों का समय दिया हुआ है तो दो पारियों में होगा एक पारी में नौनो मिनट के दो गेम होंगी जिसमें बीच में तीन मिनट का मध्यांतर होगा एंड फिर छे मिनट का आपका रेश्ट दिया जाएगा मध्यांतर फिर नो तीन नो में ती मिनित का क्वार्टर ब्रेक होगा तो इस प्रकार आपको का समय है यहां पे बहुत के इरबाल दस मिनित के चार क्वार्टर में होते हैं दस दो दस उसके बाद पांदर मिनित का मध्यांतर फिर दस दो दस दो मिनित का क्वाटर ब्रीक और फंदर मध्यांतर इस्वेकार यह 40 मिनित कर रहीगा काई पड़डी जुए व殺 20 मिनित के दौ पारिह में खेला जाता है और फासिध принnt का मध्यांतर है जो फुर्वाल है उसमें 25-25 मिनिट के दो पारे के खिला जाता है 90 मिनिट का इसमें 15 मिनिट का मध्यांतर होता है यहां पे 10 दिया हुआ है इसलिए आपका यह अलग है नेक्स्ट कोस्टन है इसमें आपको चारों में से एक जो अलग है विसम है उसको आपको छाटना है तो यहां पे आपको देखना है कि पदमा ट्रॉफी किरकेट के राश्टिये ट्रॉफी है और बेगम हजिरत महल ट्रॉफी फुडवाल का राश्टिये महिला ट्रॉफी है और परडि मा ट्रॉफी वालीवाल से एक राश्टिये ट्रॉफी है बट आपका आफन नमबर को लच्मी बाई्ट ट्रॉफी खोखो यहाराश्टिये ट्रॉफी नहीं है और सभी राश्टिये ट्रॉफी है यहां फे आपको छाटना है कि कौन सा अलग है तो यहां फे आपका जूडो, बॉक्सिंग, उसू इस सभी किस सभी combat sport है बाट, इसक्वेस आपका combat sport नहीं है इसलिए यह अलग है नेश्ट है, फॉन फॉल्विंग, विच वन इज और चलो मसिर विसम कौन है तो दोस्तों यहां पे आपको देखना है की, कुफका, कोहलर, मैक्स, वर्दीमर यह तीनों के तीनों जूए है जर्मनी के विसेस मनुविग्यानिक का नाम है जो गेस्टाल्ट वाद से समद्धित है जबकि गेस्टाल्ट जो है, यह मनुविग्यानिक का नाम नहीं है यह विसेस मनुविग्यानिकों का शमूँ है और गेस्टार्ट वाद के दोस्तों जनक जो है वर दीमन है जब कि इस पी सबसे पहले सूज है अंतर दिश्टी का प्रियोग किया इंसाइट थियोरी को सबसे पहले कोहलर ने दिया चीम पैजी पर नेक्ष्टा फालुविंग वीच वन इज आर्ट चारो में से विसम कौन है तो दोस्तों साइकल टेबूलर स्टेरकेस मेथड ये तीनु जो है लीग यानि राउंड रॉविंग टूनामेंट के लिए फिक्स्टर डालने की विधिया है जबकि लेडर टूनामेंट जो है आपसर नमर खो यह हो चैलेंज टूनामेंट का भाग है इसलिए यह अलग है चैलेंज टूनामेंट दो प्रकार को होता है लेडर टाइप एंड पिरामोई टाइप पिरामोई टाइप भी दो प्रकार को होता है किंग्स टूनामेंट इसमें चारों में से एक आपका अलग है तो आपको देखना है कि उनिस तो यहां पे हाग की कप्तान की बात कहा गया है कि सन में कौन था ठीक है तो यहां पे आपको देखना है कि उनिस तो बावन में केडी शिंग बाबु आपके भारक तीर कहां की तीम के कप्तान थे और 1936 में मेजर ध्यान चन थे और 1928 में जैपाल सिंग मुंदा से थे जबकि 1932 में लेसली वाल्टर क्लाडियस यह नहीं थे यह थे 1960 रूम उल्लंपिक में इसलिए यहां विसम है और सब सही है नेश्ट है फांड फालिविंग विश्वन इज और चारों में से विसम कौन है तो दोस्तों लेंबॉएट सूचर सेजिटल सूचर फरंटल सूचर एक खोपड़ी के जोड़ की जिसे सूचर कहा जाता है इते एतीम प्रकार के सूचर हैं लेंबॉएट सेजिटल एंड फरंटल ब्लट बट होरिज़न्टल सूचर के नाम से कोई सूचर नहीं है इसलिए यह अलग है फालविग उन आज चार ने से अलग कौन है तो तो आपकोस देखना है कि इसमें अलग कौन है तो बैलेंस जो है यड़ी संटल नं फर्श्ट क्लास कटें आपक लिएनल का लिएभर कहते हैं संटल नियूज के इक्सिट जो है resistance of force के बीच में होता है and go have force second class liver यानि कि बढ़ का liver दिती प्रकार की liver के कहते हैं जिसमें resistance यानि भार बीच में होता है exist and force के and go have multi purpose first class जो first class का उतोलग है उसे multi purpose उतोलग भी कहते हैं and आपका आफसर नमबर खो जो है speed second class दिया हुआ जो गलत है speed जो है गती का liver third class के liver को कहते हैं जिसमें force जो है बीच में होता है exist and resistance के इसलिए आपका खो अलग है next है from the following which one is odd तो इसमें चारों में से कौन अलग है तो दोस्तों चारों में से अलग कोन है तो यहां पे colon यानि की छोटी आत के भाग की बात कहा गया है छोटी आत के भाग में transverse ascending descending colon colon a भाग में बाटा गया है तो यहां पे sigmoid colon ascending and transverse colon a आपका colon का भाग है बट लेटरल colon नाम का कोई भाग नहीं है next है number of matches in first round यानि first round में कितने match होंगे तो सबको आपके सुत्र के अनसा निकाल लेना है आप निकाल लेजेगा इसका सुत्र होता है yen minus number of by upon two तो पहले आप by निकालेंगे फिर yen minus number of by yen में जितने बाई आई है उसको घटा देंगे फिर उसके बटे में दो कर देंगे दो से भाग देंगे तो आपका आज आएगा कि first round में कितने match खेले जाएंगे तो दोस्तों यहाँ पे आपसर नमबर को आपका गलती है और सभी सही है जैसे कि आफसर नमबर को को आप निकालेंगे तो अठारे टी में हैं तो अठारे टी में बाई कितना दीया जाएगा जैसा कि दो दोना चार दोना आठ दोना सोले दोना बत्तिस याशने एक दो तीन चार पांस तु के पावर फाइब हैआ तू की पावर फाइव बरावर कितना हो जाएगा 32 तो 32 माइनस 18 तो कितना बचेगा दूस्तो तो यहां भी हो जाएगा 12 में से 8 हो गया चार ती दो में से एक या एक चवदे बचेगा कितना बचेगा तो भाई कितना आया आपका भाई आया आपका चवदे कितना आया 14 आप क्या करेंगे आप आप सुत्र है येन माइनस नमबर आप आई आपान 2 तो बाई आपका आया है 14 तो क्या हो जाएगा 18 माइनस 14 बटा 2 यानि कि 4 बटा 2 आएगा कितना 2 तो यहाँ पे 3 दिया हुआ है इसलिए आपका यहाँ पे गलत है तो 2 मैज खिले जाएंगे फर्स राउंड में ठीक है जैसा कि आप समझ गए होंगे नेक्ष्ट है फार्म दे फाल्विंग वीच वान इज़ाट 4 मेंस से अलग कौन है तो यहाँ पे आपको देखना है कि 4 मेंस से अलग कौन है तो जैसा कि यहाँ पे आपका चरो मेंस से अलग है यहाँ पे जैसे कि 2.135 मेटर 2.135 मेटर का जो छितर होता है यह साट पूट एंड हैमर थ्रू का सरकल का ब्यास होता है 2.135 मेटर यहाँ डिसकस थ्रू का सरकल का ब्यास होता है एंड 34.92 यह आपका कि थेकनी की सेक्टर का जो कोड होता है वह साट पूट हैमर थ्रो डिसकस थ्रू इन तीनों की सेक्टर का कोड 24.92 होता है तो यह राइट है बट आपका आफसर नमबर घो जो है राइट नहीं है यानि कि इस 2.45 मीटर का संबंद फिल एवेंट से नहीं है और सबका है नेश्टर फालिविंग विच वन इज आट इन चारों में से अलग कौन है तो आपको देखना है कि इन चारों में से अलग कौन है तो यह बाधा दौर से रिलेटेड है इसमें से आपको छाटना है कि कौन इसमें गलती है या अलग कौन है तो जैसा कि आप देख रहे हैं यहां पे आसा नमबर का है कि 0.914 मिटर 400 मिटर तो 400 मिटर पूर्स के लिए जो बाधा दौर होती है उसके बाधा की जो उचाई होती है 0.1914 मिटर होती है यह राइट है और दोस्तों 0.767 मिटर 400 मिटर जो महिला का होता है इसमें आपका यह रांग लग रहा है इसलिए यही आपका अलग होगा क्योंकि 400 मिटर महिला का जो होता है 0.762 मिटर होता है उसके लावा सब तीनों आपके सही है जैसे की 110 मिटर के लिए जो बाधा की उचाई होती है 1.067 मिटर होता है 100 मिटर के लिए 0.84 मिटर आपका उचाई होता है ने इसलिए फालिविंग वीच वान इजार यहां पर जो नुमे से कौन अलग है बिसम कौन है तो यहां पर आपको देखना है कि बिसम कौन है तो यहां पर दोस्तो कौशन स्वाल गलत हो गया है। यहां पर गौनël को सेजिचल प्लेन को δोनों सेम सिम है और क्रोंड अंड एंटेर containing पोसेरी रेइर प्लेन जो फ्रान्टल प्लेन को कहते हैं तो दो सिमलर मिल रहा है इसलिए आपका Bonus चोड़ते हैं नेक्स्ट कोशन चलते हैं कि from the following which one is odd यहाँ पे तीनों में से अलग कौन है आपको देखना है तो यहाँ पे देखना है कि हुमरस, रेडियस, ओल्ड क्रेन, यह तीनों के तीनों हमारे आर्म यानि की हाथ की हटिया है बट आपका केल केनस जो है यह हमारे एड़ी की हटिया है इसलिए यह सबसे अलग है नेक्स्ट है from the following which one is odd कौन चालों में से अलग है विसम है तो दोस्तों यहाँ पे आपको देखना है कि कौन इसमें से अलग है तो वास्टस लेटरिलिस वास्टस मीडियलिस वास्टस इंटर मीडियलिस और एक और होता है रेक्टस फेमोरिस इन चाल पेशे ओ से मिलकर बना होता है क्वार्डिस्प्स मसल्स तो यहां पे इन तीनों का संबन्ध क्वार्डिस्प्स मसल्स समुख से हैं बत यहां पे 22 फेमुरी साब का है इसलिए आपका अलग है ठीक है नेक्ट है फार्म दे फॉलिविंग वीच वन इज आर्ड कौन चारों में से अलग है तो यहां पे आपको छाटना है कि इफ्रियेंट नर्व है एक मोटर नर्व का ही दूसरा नाम है एंड मोटर नर्व है एंड गह है नर्वस वीच केरी इंपॉल्स फांब ब्रेन टू बाड़ी पार्ड तो ब्रेन से जो है जो सुच्झनाय होती है बाड़ी पार्ड के तरफ मोटर नर्व लेके जाती है एक मोटर नर्व से समधित है इफ्रियेंट मोटर नर्व को ही कहते है और जबकि यहां पे औस नर्व एप्री इन्ट यहां सेसरी नर्व से समधित है जो हमारे निरान नर्व होता है यह आपका सेंसरी नर्व एंड मोटर नर्व एंड इंटरमीडियर नर्व जो सेंसरी नर्व होता है वहां हमारे सरी से समस्त ग्यारेंद्रियों से सुचनाव को ले करके मस्तिस की ओर भेजता है अब मस्तिस कभी स्लिसर करके मुटर नर्व की मादिया से हमारे अंगों तक भीजता है जिससे हमारा मांस्पेस यह कारे करती है ने शाफांद फालूविंग विच्च वन इज और इसमें से अलग कौन है तो आप इसमें ध्यान से कोस्टिंस को बढ़िए अराम से अंसर देंगे तो यहां पर देखना है आपका की इस ट्रैडल की नफस्ट इससे हमारे पेट की मांस्पेसी को मापा जाता है बादा का पुलस में वहां की ताकत मापी जाती है इसलिए आपका यहां अलग है next time from the following which one is आज चारों में से अलग कौन है तो इन चारों में से अलग कौन है यहां पर jumping, running, throwing यह सब ही आपका track and field से related है बाट आपका chaining जो है यहां आपस नमबर खो chaining जो है यहां pull-ups का ही दुसरा नाम है और उसके लागा बाकी सब track and field से related है next time from the following which one is आज चारों में से बिसम कौन है तो आपको देखना है कि कौन बिसम है तो दोस्तो cardiac और fist pharendas, pharetonium यह तीनों के तीनों पाचन तंद्र से समधित है जब कि यह और्टा जो होता है वह रख्त परी संचरत तंद्र से समधित हैं और सभी का संबंध पाचन तंद्र से हैं तर यह ओर्टा जो है महा धमनी होती है जो सबसे बड़ी धमनी होती है जो बाएं निलर से रंगत पर एरोटिक वालव के राष्टे पर्प होकर के एरोटा में जाता है महा धमने में और म है तो यहां पर आपको देखना है कि बाइल जूस लाइपेज गेंस्ट्रिक लाइपेज यह तीनों के तीनों आपके वुशा का पाचन करते हैं जब कि त्रिस्सीन जो है आपका प्रोटीन का पाचन करता है यहां पर आपको देखना है कि BMI यानि की Body Moss Index यहां सरी के वुशा को मापता है एंड खो है Water Weighing Method यह भी वुशा को मापता है एंड इसकिन फूल के लिपर भी सरी के वुशा को मेजर करता है स्लीडिंग के लिपर जो होता है यहां सरी के अंगों की चोड़ाई को मापता है स्लीडिंग के लिपर याद रखिएगा इसलिए और बाकी सब का समंद वसामापन से हैं इसलिए अलग हैं तो बहुत सारे questions आपके बन जा रहे हैं इस तरह से इसलिए आप वीडियो को ध्या देखना है कि कोण और है सबसे अलग है तो दोस्तों यहां भी आपको देखना है कि हार्ट रेट टैकिक का अडिया ब्रेडिक आडिया इस तीनों की तीनों हार्ट या निरख्त परिशांचरक तंद से समदित हैं जैकि वाइडल कपीशिटी का संबंध स्वसांत तंद से है नेक्स्ट है फां देखना फालिविंग वीच अर में से अलग कोन है तो दोस्तों यहां पी अलग कोन है तो NSS, NCC, Scout Guide ए तीनों के तीनों जो है स्वेयन सेवी संसा है बर साई आपका स्वेयन सेवी संसा नहीं है नेश्ट है फार्ण फालिविक वीच वन इज आल यहां पर सबसे अलग कौन है तो New Zealand, Papua, New Guinea, Australia यह सभी आपका आश्ट्रेलिया महादीप में आते हैं बाकी देश यह सभी आपके आश्ट्रेलिया महादीप में आते हैं जबकि स्वेयर लेंड आपका इरोप महादीप में आता है इसलिए अलग है नेश्ट फार्ण फालिविक वीच वन इज आल यहां भी सबसे अलग कौन है अलग है दोस्तों 2008 बीजिंग चीन में उलंपिक आजित हुआ था बाकी सब अलग है 2012-2048-1908 एक तीनों की तीनों आपके ओलंपिक लंदन में आउजित हुए थे नेश्ट है फार्ण फालिविक वीच वन इज आउड इसमें से कौन अलग है तो दोस्तों आपका लिंफोसाइट्स, लिकोसाइट्स, मोनोसाइट्स इस सभी स्वेट रक्तकडिका यानि डव्लू बीसी के भाग हैं जबकि इर्थुसाइट्स, आरभीसी को कहा जाता है नेश्ट फार्ण फालिविक वीच वन इज आउड इसमें से कौन एक अलग है तो दोस्तों फिक्स जोईट्स, इम्मोवेबल जोईट्स, स्टाइने थ्रोसिस जोईट्स ये तीनों अचल संधी के भाग हैं जबकि एमफियार थ्रोसिस जो है और अचल संधी के भाग हैं नेश्ट फालिविंग वीच वन इज आउड चल में से अलग कौन है तो यहां पर आपको देखना है कि ग्रिन पार्क इस्टेडियम कानपूर, वन खेड़ी इस्टेडियम मुंबई, मोनी यू, हग इस्टेडियम पटना ये तीनों के तीनों जो है क्रिकेट के इस्टेडियम है बट साल्ट लेक इस्टेडियम आपका कौलकाता ये फुडवाल खेल से समधी थै तो कौन इसमें से अलग है आपको देखना है कोईसर नमबर 46 में तो दोस्तों यहां पर मैगजिला, वोमर, लेक्राइमर, एतीनों आपके चेहरे की हडिया है उसके अलगा इस फिनायट आपका करिनियल बोन है इसलिए आपका अलग है ठीक है नेक्ट है कि कौन इसमें से अलग है सबसे तो आपको चार्टना है कि इसमें अलग कौन है तो तो यहां पर आपका अपसर नमबर खोज है पहली पहला रीज में जो का संबंध है से दात पर है कि किसी अनने के लिखित कारे का प्रयोग बिना किसी संदर्व से करना है अब बाकी तीनों का संदर्व से हैं फोट नोट्स बिविलियोग्राफी एन में रिफ्रेंट्स नेक्स्ट है फालुविंग वीच वन इस और चारों में से और कौन है तो आपको देखना है तो यहां पर दोस्तों आपको देखना है कि सेंटर, एन्टी, रेडर इन सभी का संबंध कबड़ी से हैं बट केजर का संबंध आपका बास्केर बाल से हैं नेक्स्ट है फालुविंग वीच वन इस और चारों में से अलग कौन है तो दोस्तों कैरोट साट यहां पर कार्नल होना चाहिए और साट कार्नल पिनाल्टी कार्नल है इन तीनों का संबंध हां की से हैं बट हैंड का संबंध आपका फुट वाल से हैं हैंड का संबंध की से हैं फुट वाल से हैं नेश्ट है फालिविंग वीच वन इज आर्ड इन चारों में से अलग कौन है तो दोस्तों यहां पर कमबैट का संबस दोंद से है और बाकी गैफलर पहले और रेसलर इन तीनों का संबंद आपका कुस्ती केक खिलारे के उपनाम है तो दोस्तों यह था आज की सेशन में 50 MC की कोस्टन्स जो आपके थोड़े टप लिबर के थे बट्ट आप सब पढ़े हुए थे उसी में से था कोई भी कोस्टन्स आपको आज था नहीं हुआ होगा जो आप उसका जवाब नदे सकें तो आई होब कि सभी कोस्टन्स आपको समझ में आए होंगे जो भी डाउट होगा कमेंट में बताएए और वीडियो को जाद जाद सेयर भी कीजिया और डेली बेसे स्पेसिस तरह प्रैक्किस भी करते रहे फॉर्स बाब भीट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे बेल आइकें को फ्रेस कर लिजे जिसे निव वीडियो का अबड़िट आप तक पहुचते रहेगा समयते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जाहें